सिर्फ एक पेज की website पर AdSense का अप्रूवल कैसे ले, इस वीडियो में मैं आप सभी लोग को लाइव दिखाने वाला हूं। बेसिकली इस वीडियो में मैं एक सिंगल पेज की website को क्रिएट करूंगा एंड उसी website पर उसी सेम Domain पर आपको लाइव AdSense का अप्रूवल लेकर दिखाऊंगा। इस चीज से आपको कॉन्फिडेंस होगा कि यार सिंगल पेज की website, टूल website हो गई, उन पर ये करने पर AdSense का अप्रूवल इजीली मिल जाएगा। मतलब एक ही पेज की website होगी, लिमिटेड कंटेंट होगा, उस पर AdSense का अप्रूवल लेकर दिखाऊंगा। तो ये वाला वीडियो एक कंप्लीट मास्टर कोर्स रहने वाला है। इस एक वीडियो में ही आपको कैसे website बनानी है, कैसे डिजाइन करनी है, कैसे कंटेंट लिखना है, कैसे उसको रैंक कराना है एंड एट the end कैसे अप्रूवल मिलेगा, सब कुछ एक वीडियो में देखने को मिलेगा। तो अगर इस एक वीडियो को आप कंप्लीटली वॉच कर लेते हो तो AdSense approval में तो आप मास्टर हो ही जाओगे, लेकिन micro niche ब्लॉग में भी आप मास्टर हो जाओगे। सो डेफिनेटली आप वीडियो को एंड तक देखें एंड इस वीडियो को बनाने में बहुत ज्यादा एफर्ट्स लगे हैं। सो डेफिनेटली आप वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप चैनल पर नए हो, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि ऐसी वीडियोस टाइम टू टाइम इस चैनल पर मैं शेयर करता रहता हूं। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो फाइनली मैं आ चुका हूं लैपटॉप की स्क्रीन पर। अब आपके दिमाग में सवाल चल रहा होगा कि यार ये सिंगल पेज की website हम कहां पर बनाने वाले हैं, तो Blogger पर नहीं बनाने वाले हैं। अगर आपके दिमाग में Blogger पर बनाने की चल रही हो तो देखो Blogger पर एक्चुअल में सिर्फ टाइम वेस्ट ही होगा आपका, वहां पर टाइम पास ही होगा। ये सिंगल पेज की website हम WordPress पर बनाने वाले हैं, क्योंकि WordPress पर सारा काम हम प्रोफेशनल तरीके से कर सकते हैं। एंड अगर एक्चुअल में आपको ब्लॉगिंग से रिजल्ट चाहिए तो आपको आज नहीं तो कल WordPress पर आना ही पड़ेगा। सो WordPress पर ये सिंगल पेज की website बनाएंगे एंड WordPress पर बनाने के लिए आपके पास एक सुपर फास्ट hosting रहनी चाहिए। अब देखो micro niche ब्लॉग हो गया, सिंगल पेज की website हो गई, टूल website हो गई, इनमें होता क्या है, सिर्फ एक दिन में हम उस पर्टिकुलर पूरी website को रेडी कर देते हैं। ना ही यहाँ पर हमको कोई रेगुलर आर्टिकल डालना पड़ता है, रेगुलर कोई अपडेट नहीं करना पड़ता है। तो सिर्फ एक website के भरोसे तो आप रहोगे नहीं, पाँच से दस website तो बनाओगे ही। तो इसके लिए आपके पास एक बेस्ट hosting भी रहनी चाहिए। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप BlueHost से ही लो hosting, क्योंकि यहाँ से hosting लोगे तो hosting के साथ में free domains and free SEO tools and themes तो आपको मिलेगी। इसके साथ आपको तगड़ी स्पीड मिलेगी। आप कितने भी website बनाओगे फिर भी सारे website एकदम अल्ट्रा फास्ट लोड होंगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पर जैसे क्लिक करके उस लिंक से आओगे तो आपको एडिशनल अप टू टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो जैसे ही लिंक पर क्लिक करके BlueHost की साइट पर आओगे, WordPress पर जाना, WordPress hosting के सेक्शन पर क्लिक कर देना। यहाँ पर आप सभी लोग को रिकमेंडेड वाला प्लान मिलेगा। अब यही वो प्लान है जिसमें सारी चीजें आपको अनलिमिटेड मिलेगी, हंड्रेड प्लस फ्री थीम्स भी मिल जाएगी एंड परफॉर्मेंस के भी और बहुत सारे आपको अलग अलग फीचर्स मिल जाएंगे। तो इस वाले प्लान को आप सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पर आपको एक Domain एक साल के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा, बाकी के Domain आप एड ऑन कर सकते हो। एंड इंपॉर्टेंट बात यह है कि अपना सर्वर लोकेशन भी सेलेक्ट कर लेना। इंडिया में रैंक कराना चाहते हो तो इंडिया कर लेना, बाकी यूएसए कर सकते हो। एंड उसके बाद आप पेटीएम यूपीआई से पेमेंट करके सक्सेसफुल hosting को बाय कर सकते हो। तो जैसे ही आप hosting को बाय करोगे ऐसा एक डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। अब मेरे पास जो मेरे साथ फ्री Domain मिला था उसको मैंने ऑलरेडी यूज कर दिया है, तो मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए, पूरी सीरीज बनाने के लिए एक नया Domain को जो है बाय करा है, कल ही बाय करा था। तो उसका मैं यहाँ पर जैसे लिंक डालूंगा, तो मैंने ऑलरेडी इस Domain को जो है एसोसिएट कर रखा है मेरी hosting के साथ में। तो अब आपको क्या करना है, my site के सेक्शन पर जाना है। उसके बाद आप सभी लोग को ऐड साइट के सेक्शन पर क्लिक करना है, क्रिएट न्यू साइट के सेक्शन पर क्लिक करना है। अगर आप माइग्रेट करना चाहते हो तो फिर आप माइग्रेट भी कर सकते हो।
यहाँ पर आपको देना है अपने साइट का नेम। उसके बाद आप सभी लोग यहाँ पर अपने साइट का टैगलाइन दे सकते हो। एडवांस पर क्लिक करके email address, WordPress user name and password set करके जैसे नेक्स्ट करोगे विद इन मिनट आपकी जो WordPress website है वो क्रिएट हो जाएगी। तो जल्दी से मैं अपनी इस WordPress साइट को क्रिएट करता हूँ। नाम एक बार के लिए आप कुछ भी दे सकते हो, आगे जाकर हम सब कुछ अपडेट करेंगे। लेकिन WordPress को इंस्टॉल करने से पहले, website बनाने से पहले आपको पूरा डेटा website का तैयार करके रखना है। कहने का मतलब है कि मेन कंटेंट कैसे रैंक होगा, किस टॉपिक पर आपका ब्लॉग होगा। तो सबसे पहले आपको अपना नीश सेलेक्ट करना है। मैंने यहाँ पर जो नीश रखा है वो रखा है फिटनेस का, एंड मैं यहाँ पर देख सकता हूँ। एंड मैंने इसमें पर्टिकुलर एक micro niche ब्लॉग यहाँ पर बना रहा हूँ, बना रहा हूँ बाइसेप के वर्कआउट पर। मतलब बाइसेप से रिलेटेड जितनी भी क्वायरीज होगी बंदे को उस एक पेज के अंदर मिल जाएगी। एंड इसी को एक micro niche ब्लॉग कहते हैं। माइक्रो से माइक्रो जो टॉपिक होता है उससे रिलेटेड सारी क्वेरीज उस पेज में सोल्व होती है। तो यही हम सिंगल पेज का ब्लॉग बनाएंगे। तो आपको आपका नीश सेलेक्ट करना है। नीश सेलेक्ट करने के बाद आपको कीवर्ड रिसर्च करनी है। कीवर्ड रिसर्च में आपको अपना एक मेन कीवर्ड फाइंड करना है जिस पर कि आपका, आपको जो है अपना उस ब्लॉग को रैंक कराना है, जिस पर अच्छा खासा ट्रैफिक हो। एंड मेन कीवर्ड आप जैसे ही फाइंड करोगे तो उस मेन कीवर्ड्स आप उस टॉपिक से रिलेटेड जितनी भी क्वायरीज है उन सारी क्वायरीज को आपको उस पर्टिकुलर आर्टिकल में जो है सोल्व करना है, तभी वो आपका एक परफेक्ट micro niche ब्लॉग बनेगा। तो यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने क्या कर रखा है कि मैंने यहाँ पर एक पूरा कंप्लीट कंटेंट बनाया हुआ है। अभी कंटेंट मैंने कैसे बनाया हुआ है, सिर्फ 10 से 15 मिनट के अंदर आप ये सारा कंटेंट बना दोगे इजीली, आपको टाइप करने की भी जरूरत नहीं है। ऐसी ट्रिक आपको बताऊंगा। अब ये कंटेंट ही मेन है जिससे कि आपका micro niche ब्लॉग रैंक करेगा, आपको ट्रैफिक आएगा, इसी से आपको AdSense का अप्रूवल मिलेगा। तो सबसे पहले आपको अपना मेन कीवर्ड फाइंड करना है। तो हमारा जो मेन कीवर्ड है वो है बाइसेप का साइज कैसे बढ़ाए, क्योंकि ये चीज़ मेन है, काफ़ी ज़्यादा सर्च करते हैं। तो इसी मेन कीवर्ड्स के दम पर मैंने ये micro niche ब्लॉग बनाया है। अब ये सारा काम तो मैं एक एग्जाम्पल के रूप में कर रहा हूँ, ना ही मुझे इसको रैंक कराना है, जस्ट आपको दिखाने के लिए काम कर रहा हूँ। तो आपको कैसे काम करना है वो देख लो। जैसे ही आप अपना मेन कीवर्ड यहाँ पर सर्च करोगे, उसके बाद क्या करना है कि इस कीवर्ड से रिलेटेड जितने भी रिलेटेड कीवर्ड्स है आपको अपना जो SEO टूल है उसमें मिल जाएंगे। उन कीवर्ड्स को आपको एक लिस्ट करके रख लेना है, यानी कि ये सारी आपकी एक मेन मेन हेडिंग्स होगी, ये जितने भी रिलेटेड कीवर्ड्स है। अब उन हेडिंग्स के बाद आपको मान लो 7 से 8 या फिर 10 से 12 जो है अलग-अलग हेडिंग्स मिल गई। अब जैसे ही आप सभी लोग अपना मेन कीवर्ड को सर्च करोगे, नीचे आपको पीपल ऑल्सो आस्क वाला सेक्शन मिलेगा। एंड इस चीज को अपने ब्लॉग में ऐड करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको अलग-अलग क्वेश्चंस मिल जाएंगे। आप देख लो मैंने क्या कर रखा है, मैंने रिलेटेड मेन कीवर्ड उसको सर्च किया, उसके बाद यहाँ पर पीपल ऑल्सो आस्क में पहली क्वेरी है वो है कि बाइसेप का साइज बढ़ाने के लिए क्या खाए। तो यहाँ पर देखोगे कि मेरा जो आर्टिकल है उसमें मैंने यहाँ पर एक हेडिंग दे रखी है कि बाइसेप का साइज बढ़ाने के लिए का क्या खाए। इसके बाद इसी तरीके से आपको भी ऐड करना है। सेम चीज करोगे जो आपका रिलेटेड कीवर्ड, जैसे मान लो आपका रिलेटेड कीवर्ड है बाइसेप एक्सरसाइज, इसको भी आप ऐड करना चाहते हो तो बाइसेप एक्सरसाइज में भी आपको पीपल ऑल्सो आस्क वाला सेक्शन मिलेगा। अब इसमें भी आप देख सकते हो मुझे कितने बाइसेप की एक्सरसाइज करना चाहिए, ये मुझे क्वेश्चन सही लगा तो इसी को भी मैंने जो है अपने आर्टिकल में यहाँ पर ऐड करा हुआ है, मुझे कितनी बाइसेप की एक्सरसाइज करनी चाहिए। इसी तरीके से रिलेटेड कीवर्ड्स में जाते रहो, मेन मेन जो आपको सारी हेडिंग्स मिले उन हेडिंग्स को उठाओ उन हेडिंग्स के तौर पर एक कंटेंट बना लो। अब मैंने ये कंटेंट कैसे बनाया, तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर गूगल डॉक्यूमेंट में आ जाना है, टूल्स के सेक्शन में जाना, वॉइस टाइपिंग का सेक्शन मिलेगा, यहाँ से अपनी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेना। मैं हिंदी में यहाँ पर ब्लॉग बना रहा हूँ तो मैंने हिंदी सेलेक्ट करी। इसके बाद क्या करना है कि आप जो भी बोलोगे यहाँ से इसको ऑन करके वो यहाँ पर टाइप होता जाएगा। जैसे मैं यहाँ से इसको ऑन करता हूँ, अब यहाँ पर देखो कि जो भी मैं बोल रहा हूँ वो सारी चीज़ें यहाँ पर टाइप होती जा रही है। तो आपको क्या करना है कि जो आपका कीवर्ड है उस कीवर्ड को कॉपी करते रहो, जहाँ जहाँ पर लगे कि हाँ कीवर्ड पेस्ट करना है वहाँ पर कीवर्ड पेस्ट करते रहो एंड अपना कंटेंट बना लो। अब मैंने 15 से 20 मिनट के अंदर यहाँ पर टूल्स में जाओगे तो यहाँ पर वर्ड काउंट में देख सकते हो कि 1600-1700 वर्ड का आर्टिकल पूरा बना लिया है। इसमें मैंने वो सारी हेडिंग्स दे दी, अपने कीवर्ड्स वगैरह लगा दिए। अब अगर आपको ऑन पेज एसईओ के साथ आर्टिकल लिखना नहीं आता, कीवर्ड रिसर्च करना नहीं आता, तो दोनों ट्यूटोरियल्स के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाकर देख सकते हो। कंटेंट कैसे बनाना है जिससे कि आपको AdSense का अप्रूवल मिलेगा, मैंने डिटेल में बता दिया है। पीपल ऑल्सो आस्क वाले सेक्शन का यूज करना, जो रिलेटेड कीवर्ड्स है उनका यूज करना एंड पूरा कंटेंट बना लेना है। नीश ऐसा सेलेक्ट करना जो कि काफ़ी ज़्यादा लेवल का हो, मतलब ऐसा नहीं कि आप हर कोई से ही मतलब यूट्यूब से पैसा कैसे कमाए, ऐसा एक ले लिया, यूट्यूब क्या है, ब्लॉगिंग क्या है, तो ये चीज़ें क्या है कि काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। गूगल में ऑलरेडी बहुत सारा कंटेंट अवेलेबल है, तो गूगल भी यही कहता है कि कुछ यूनिक बनाओ। तो उसी तरीके से हमने कुछ यूनिक बनाया कि बाइसेप का साइज कैसे बढ़ा है, वह क्या खाए, इस तरीके का इसमें सारी क्वायरीज हमने सोल्व करी। जैसे मेरा जो मेन कीवर्ड था वो था कि बाइसेप का साइज कैसे बढ़ा है, तो उसी से रिलेटेड मैंने एक डोमेन को रजिस्टर किया, जैसा कि आप देख सकते हो बाइसेप वर्कआउट डॉट इन करके। तो ये क्या है कि बाइसेप वर्कआउट एंड डाइट का सारा मटेरियल इस डोमेन में आ सकता है। तो micro niche ब्लॉग हो गया, टूल website हो गया, जो आपका मेन कीवर्ड है उस कीवर्ड पे ही आपको डोमेन नेम रजिस्टर करना है। कोई सा भी टीएलडी डोमेन आप रजिस्टर कर सकते हो। तो वही सेम चीज़ हमने करी है, इससे काफ़ी ज़्यादा रैंकिंग में आपको हेल्प मिलेगी। अब आपको क्या करना है कि डायरेक्टली चले जाओ अपने WordPress के डैशबोर्ड पर। WordPress के डैशबोर्ड पर जाने के बाद सबसे पहले जो जो आपको बाय डिफॉल्ट चीज़ें मिली है, जैसे बाय डिफॉल्ट हमें post मिली है तो उसको आपको डिलीट करना है। इस post को यहाँ से मैं मूव टू ट्रैश करता हूँ एंड हमारी यहाँ पर ट्रैश में चली जाएगी। इसी तरीके से आप सभी लोग को प्लगइन्स मिलेंगे, कुछ कैटेगरीज मिलेगी, उनको आप सभी लोग को हटा देना है। सबसे पहले अपनी सेटिंग में चले आओ, यहाँ पर परमालिंक का सेक्शन मिलेगा एंड परमालिंक में आपको post नेम सेलेक्ट कर लेना है, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जैसे ही आप अपनी पूरी WordPress की website को क्लीन कर दोगे, बाई डिफॉल्ट सारी चीजें डिलीट कर दोगे, उसके बाद आपको क्या करना है, प्लगइन के सेक्शन बनाना है। जो जो प्लगइन्स मैं बता रहा हूँ वो सारे प्लगइन्स को आपको इंस्टॉल करना है, इससे आपकी website काफी ज्यादा तगड़ी लगेगी। सबसे पहले यहाँ पर एसईओ का प्लगइन रैंक मैथ, उसको इंस्टॉल कर दो। इसको इंस्टॉल करने के बाद एक शॉर्ट कोड का प्लगइन आएगा, ये भी हमें काफी ज्यादा हेल्प करेगा बटन्स वगैरह बनाने के लिए। तो शॉर्ट कोड का जो प्लगइन मिलेगा, तो WordPress का शॉर्ट कोड प्लगइन को इंस्टॉल करना होगा, सेक्शन पर क्लिक करो, ये इंस्टॉल हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट प्लगइन हमको इंस्टॉल करना है वो करना है, हमें यहाँ पर एफएक्यूज ऐड करने पड़ेंगे एंड हमें यहाँ पर जो है टेबल ऑफ कंटेंट का प्लगइन जाएगा। इसके बाद आपको सर्च करना है टॉप टेबल ऑफ कंटेंट, तो आपको ये प्लगइन मिलेगा। इस प्लगइन को आप सभी लोग इंस्टॉल कर लेना, इससे आपका टेबल ऑफ कंटेंट बन जाएगा।
अब हमें एफएक्यू के लिए एक प्लगइन चाहिए, तो उसके लिए आप जैसे ही एफएक्यू सर्च करोगे तो एफएक्यू के लिए ये वाला जो प्लगइन है इस प्लगइन को आप इंस्टॉल कर लेना। रैंक मैथ के भी आते हैं, योस्ट एसईओ के भी आते हैं, दोनों टेबल ऑफ कंटेंट के, लेकिन ये काफ़ी सही लुक दे देंगे आपको बिना कम ज़्यादा काम किए। तो ये प्लगइन्स आपको इंस्टॉल करना है, सारे प्लगइन्स को एक्टिवेट कर देना, रैंक मैथ में अपना अकाउंट क्रिएट कर देना। अब एक सिंगल पेज का जो मेन काम रहता है वो मेन काम रहता है पेजेस का, हमें आर्टिकल वगैरह नहीं डालने पड़ते। तो सबसे पहले पेजेस में चले आओ। पेजेस में आने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अबाउट कॉन्टैक्ट, प्राइवेसी पॉलिसी, ये तीन पेज आपको क्रिएट करना है। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर इन तीनों पेज को बनाया हुआ है, ये अबाउट का, ये कॉन्टैक्ट का, ये प्राइवेसी पॉलिसी का। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर आकर आप सभी लोग को तीनों पेजेस बनाने हैं। तो ऐड न्यू के सेक्शन पर क्लिक करूंगा, अबाउट का पेज बना दूंगा, कॉन्टैक्ट का बना दूंगा एंड प्राइवेसी पॉलिसी का बना दूंगा। एंड उसके बाद हमारा एक होम पेज बनेगा एंड फिर उसको हम डिजाइन करेंगे। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो कि तीनों पेज हमारे सक्सेसफुली बन चुके हैं। अब तीनों पेज आप गूगल पर जाकर ऑनलाइन जनरेट कर सकते हो। अब हमको क्या करना है कि अब हमको यहाँ पर सबसे पहले अपीयरेंस में आओ, थीम के सेक्शन पर आओ, बाय डिफॉल्ट जो थीम है उस थीम को हटाओ, एड न्यू के सेक्शन पर क्लिक करो एंड जो जनरेट प्रेस थीम है उसको इंस्टॉल कर दो। सारा डिज़ाइन हमारा जो जनरेट प्रेस की फ्री थीम है उससे हो जाएगा, पेड वर्जन लेने की भी जरूरत नहीं है। तो जैसे ही आप जनरेट प्रेस लिखोगे आपको यहाँ पर जनरेट प्रेस की थीम मिल जाएगी, उसको इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर दो। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो थीम हमारी एक्टिवेट हो चुकी है, लेकिन साइड बार भी आ रहा है, तो हमें साइड बार चाहिए नहीं क्योंकि एक पूरा एक पेज होगा। तो हम इसको अब क्या करेंगे कि जो हम हमारा जो मेन पेज है हमारी website का वो पेज बनाएंगे। तो ऐड न्यू पेज के सेक्शन पर जाएंगे एंड यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो पेज का नाम है सबसे पहले इसे होम दे देंगे क्योंकि ये टाइटल वगैरह तो हमें दिखाना नहीं है। इसके बाद आपको मेन काम क्या करना है कि सबसे पहले तो इस पेज को यहाँ से जो है पब्लिश कर दो, फिर इसे हम जो है अपडेट करते जाएंगे। अब जैसे ही पब्लिश करोगे, पब्लिश करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर नीचे आओगे, नीचे आओगे डिसेबल एलिमेंट का एक सेक्शन मिलेगा, तो कंटेंट टाइटल का जो है इसको इनेबल कर दो एंड अपडेट कर दो। इससे क्या होगा कि ये जो टाइटल है वो नहीं दिखेगा, जो हमने मेन टाइटल दिया है हमारे ब्लॉग का वो आएगा। उसके बाद यहाँ पर जो हम हेडिंग्स देंगे वो आएगा, क्योंकि ये बाय डिफॉल्ट एच वन होता है एंड एच वन हम यहाँ पर देंगे नहीं। पब्लिश होने के बाद सेटिंग में रीडिंग के सेक्शन में आ जाओ। यहाँ पर हमको क्या करना है कि होम पेज पर जो हमने पेज बना रहे हैं उस पेज को डिस्प्ले करना है। तो ए स्टेटिक पेज के सेक्शन पर क्लिक करेंगे, होम पेज पर हम जाकर जो हमारा होम वाला पेज हमने बनाया है उसको कर देंगे, यहाँ से फुल टेक्स्ट कर देना, सेव कर देना। अब क्या होगा कि जैसे मैं अपनी website पर जाऊंगा तो हमने जो पेज बनाया है होम का वो पेज ही यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ओपन होकर आएगा। अब हमें साइड बार हटाना है तो उसके लिए इस यहाँ से चले जाओ, यहाँ पर आप सभी लोग को ऑप्शन मिल जाएगा साइड बार लेआउट का, डिफॉल्ट है, इसको यहाँ आप नो साइड बार कर दो, अपडेट कर दो। ये काम जैसे करोगे इस पर्टिकुलर पेज पर जो हमारा साइड बार होगा वो साइड बार हमारा यहाँ से हट जाएगा। जैसा कि आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हो एक पेज का सिंपल हमारा आ चुका है। अब इसमें क्या होगा कि जो हमारा होम पेज है उसमें तो साइड बार नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पर जो हमारा अबाउट कॉन्टैक्ट है उसमें साइड बार आएगा। तो अगर आपके ब्लॉग में जरूरत है साइड बार की अगर दूसरे पेजेस में तो आप रख सकते हो, अगर वहां से भी हटाना है तो उसका भी ऑप्शन मिल जाएगा। तो उसके लिए आप सभी लोग को क्या करना है कि डायरेक्टली अपने साइट के कस्टमाइजेशन पर आ जाना है। यहाँ पर साइड बार वाला सेक्शन मिलेगा, इसमें आपको साइड बार अगर नहीं चाहिए तो यहाँ से no side bar, no side bar and no side bar करोगे एंड पब्लिश कर दोगे तो अब क्या होगा कि कहीं पर भी आपका साइड बार नहीं आएगा। अबाउट पेज खोलोगे तो अबाउट में आपका जो मेन अबाउट का पेज है वो पूरा एज it is खुलेगा, साइड बार कहीं पर नहीं आएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। सो ये काम हो चुका है। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर हमें अपना कंटेंट डालना है। तो मैंने कंटेंट ऑलरेडी बनाया हुआ है, क्योंकि लाइव बनाता तो आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा टाइम लग जाता। तो इसी कंटेंट को मैं कॉपी करूंगा एंड यहाँ पर आकर पेस्ट कर दूंगा। कंटेंट हमारा आ चुका है, हमने यहाँ पर टाइटल को ऑलरेडी हटा हुआ है। तो इसको हम क्या करेंगे कि यहाँ से हमारी मेन जो है हेडिंग दे देंगे। इस हेडिंग में हमने इसको एच टू दे दिया। अब जैसे मैं इसे अपडेट करूँगा एंड यहाँ पर हम लाइव देखते जाएंगे कि कैसा कैसा हमारा ब्लॉग बन रहा है। तो इसको जैसे ही रिफ्रेश करूँगा यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा आ चुका है, लेकिन काफ़ी बेसिक सा लुक है, कुछ चीज़ नहीं है, ओनली कंटेंट है। तो अब इसको हम तगड़ी तरीके से पूरे कंटेंट को बनाएंगे। अब कंटेंट में आपको क्या क्या चीज़ें करनी है, आपको यहाँ पर एफएक्यूज ऐड करने हैं, आपको पीपल ऑल्सो आस्क वाला सेक्शन ऐड करना है, आपको एक यूट्यूब वीडियो ऐड करना है एंड आपको इमेजेस वगैरह ऐड करनी है। सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि जो मेरी मेन हेडिंग है उस हेडिंग को मैं यहाँ से सेंटर कर दूंगा, क्योंकि वो सेंटर होगी तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। एंड जो फर्स्ट पैराग्राफ है इंट्रोडक्शन का उसको भी हम यहाँ से जो है सेंटर कर देंगे ताकि ब्लॉग देखने में काफ़ी अच्छा लगे। एंड उसके बाद हमारा जो एज it is content है वो कंटेंट आएगा। सो यहाँ से अपडेट हो चुका है, रिफ्रेश करते हैं एंड यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो कि पहला पैराग्राफ पहली हेडिंग आ चुकी है, उसके बाद सारा कंटेंट है। तो अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर इमेजेस ऐड करनी है, जो ऑन पेजेस की सारी चीज़ें वो करनी है, इंटरनल लिंकिंग वगैरह सारी चीज़ें। तो यहाँ पर मैंने क्या कर रखा है कि सबसे पहले आप कैनवा पर चले जाओ। कैनवा पर आप सभी लोग को इमेजेस के अलग अलग टेम्पलेट्स मिल जाएंगे, वहाँ से इमेजेस डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो मैंने दो इमेजेस बनाई है, दोनों इमेजेस को हम हमारे इस कंटेंट में ऐड करेंगे। So table of content add करने के लिए जो हमने प्लगइन इंस्टॉल किया था उसकी सेटिंग में आना है तो टॉप टेबल ऑफ कंटेंट का सेक्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो कि पोस्ट के लिए चाहिए, पेज के लिए चाहिए। तो पोस्ट तो हमने डाली नहीं है, तो पेज के लिए करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमारा टेबल ऑफ कंटेंट शो हो जाएगा। तो इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे जनरल में जाओगे तो जनरल में विद वगैरह, मार्जिन वगैरह कितना रखना है, टॉप का, बॉटम का। इसी में अगर आप सभी लोग कोई सी हेडिंग को हटाना चाहते हो, जैसे एच टू, एच थ्री या फिर एच फाइव आपको टेबल ऑफ कंटेंट में नहीं दिखानी है तो वो यहाँ पर आप डाल सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ प्री मेड थीम्स भी मिल जाएगी, कैसा आपको रखना है, इस टाइप का चाहिए तो ये चार आपको Free Themes मिलती है जिनको आप अप्लाई कर सकते हो। पहला वाला सही है एंड कलर भी मैं यहाँ पर बेसिक ही रहने दूंगा क्योंकि बेसिक का कोई अल्टरनेटिव नहीं है, बेसिक लुक सबसे तगड़ा लुक होता है। तो जैसे आप इसको सेव करोगे, सेव करने के बाद आपको क्या करना है कि डायरेक्टली यहाँ पर आना है। यहाँ पर आने के बाद हम क्या करेंगे, जैसे पहले पैराग्राफ रहने देंगे, फिर यहाँ पर हम जो है अपना टेबल ऑफ कंटेंट को ऐड करेंगे इसके अंदर। सो यहाँ पर आप एंटर करेंगे, प्लस के सेक्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप जैसे ही टेबल ऑफ कंटेंट सर्च करोगे टॉप टेबल ऑफ कंटेंट का प्लगइन मिल जाएगा।
इसको एक्टिवेट करके जैसे अपडेट करोगे सो यहाँ पर आप सभी लोग देखना कि टेबल ऑफ कंटेंट का सेक्शन हमारा सामने आ जाएगा, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हो। एंड बेसिक लुक काफ़ी बेटर लगता है मेरे अकॉर्डिंग। अब आपको कैसा पसंद लगता है वो आप देख सकते हो। मेरा यही मानना है कि जो यूज़र का एक्सपीरियंस है बेसिक बढ़िया लगता है, बहुत ज़्यादा कलरफुल कर लेते तो वो बेकार लगता है। टेबल ऑफ कंटेंट आ चुका है, कोई यूज़र यहाँ से माइनस करेगा तो वो यहाँ से डायरेक्ट देख सकते हो ऐसा हो जाएगा। एंड बाय डिफॉल्ट उसे ओपन देखने को मिलेगा। कलर वगैरह सब कुछ आप चेंज कर सकते हो, सेटिंग्स में आपको मिल जाएंगे, ये बेसिक चीज़ें आपको पता ही होगी। अब हमको क्या करना है कि यहाँ पर इमेजेस वगैरह एंड यूट्यूब वीडियो ऐड करने हैं। तो पहली इमेज जो हमारी है वो पहली इमेज में यहाँ पर जो है अपनी पहली है सेकंड जो हेडिंग है उसके नीचे ही मैं यहाँ पर जो है इमेज को अपलोड करूंगा। तो इमेज करता हूँ, अपलोड करता हूँ। सो पहली इमेज हमारी यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। जो इमेज है उस इमेज का भी एसईओ आप कर दो, जो कैप्शन है उसमें आप हमारा आपका जो, जो भी यहाँ पर जो है जैसे बाइसेप का हमारा साइज कैसे बड़ा ये कीवर्ड है तो इस कीवर्ड को आप यहाँ पर जो है ऐड कर सकते हो कैप्शन के अंदर। एंड इसी का अल्टर टेक्स्ट वगैरह आप डाल सकते हो। इसमें आप सभी लोग जो अल्टर टेक्स्ट है वो डाल देना। इसी तरीके से मैंने एक सेकंड इमेज और बनाई थी जो कि वर्कआउट से रिलेटेड थी, तो वो जो सेकंड इमेज है उसको मैं जो यहाँ पर एक्सरसाइज वाला सेक्शन है उसमें ऐड कर दूंगा। तो प्लस के सेक्शन में जाकर उस इमेज को अपलोड कर दूंगा। दो इमेजेस हमारी यहाँ पर जो है अपलोड हो चुकी है, जैसा कि देख सकते हो एक्सरसाइज से रिलेटेड। एंड दो इमेज या तीन इमेज तो आप डेफिनेटली अपने ब्लॉग पर अपलोड करो। दो मैंने कर दिए। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर अगर आप एक यूट्यूब वीडियो ऐड कर सकते हो तो डेफिनेटली ऐड करना, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर हेल्प करेगा। तो यहाँ पर क्या करता है कि जो बार बार एक्सरसाइज बता रखी है उसी के नीचे मैं एक पैराग्राफ खत्म हो रहा है, उससे पहले यहाँ पर मैं एक यूट्यूब वीडियो को भी इनबैंड करूँगा। तो जैसे मैं यहाँ पर यूट्यूब लिखूंगा तो यूट्यूब वीडियो का इम्बैंड का आ जाएगा। आप सबसे पहले यूट्यूब पर चले जाओ। तो मैंने यूट्यूब पर आकर एक कीवर्ड सर्च कर दिया बेस्ट बाइसेप वर्कआउट जिम। इसके अंदर आप किसी की भी यहाँ से वीडियो उठा सकते हो। जैसे ये वाली वीडियो मुझे ठीक दिख रही है, थंबनेल भी अच्छा लग रहा है, तो इस वीडियो पर हम जाएंगे, इसी का यहाँ से हम लिंक को कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद हम क्या करेंगे, डायरेक्टली यहाँ पर आकर इम्बैंड कर देंगे। अब यूट्यूब वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है हमें रैंकिंग में। तो वीडियो इम्बैंड हो चुका है, इस टिक को जरूर कर देना resize for some smaller device. तो इसमें क्या होगा कि जो छोटे फ़ोन होंगे उसमें भी इसकी साइज जो है रिसाइज हो जाएगी। तो इस तरीके से आपके सारा काम हो चुका है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि एफ ए क्यूज़ ऐड करने हैं। तो मैंने कुछ एफ ए क्यूज़ भी जो है यहाँ पर नीचे दिए हुए, जैसा कि आप देख सकते हो एफ ए क्यू वाला एक सेक्शन है। तो जो एफ ए क्यू है उस एफ ए क्यू का हम क्या करेंगे कि एक हेडिंग दे देंगे। यहाँ पर देख सकते हो एफ ए क्यू बाइसेप का साइज कैसे बढ़ा, ये मैंने एक और हेडिंग दे दी एंड ये एफ ए क्यूज है। तो अब आपको एफ ए क्यू के लिए मैंने एक प्लगइन इंस्टॉल कराया था, उसका हेल्प लेना है। तो यहाँ पर क्या है कि इनको मैं इसे डिलीट कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर वो ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएंगे उस प्लगइन के जरिए। तो अब आपको क्या करना है, दोबारा से WordPress के डैशबोर्ड में आ जाओ, ईजी कोडिंग के सेक्शन पर आओ, यहाँ पर इसके ऐड न्यू के सेक्शन पर क्लिक कर दो। एंड जैसे ही ऐड न्यू के सेक्शन पर क्लिक करोगे यहाँ पर टाइटल दे दो, टाइटल में हम एफ ए क्यू दे देते हैं। कंटेंट सेलेक्ट रहने देना, ऐड न्यू आइटम के सेक्शन पर क्लिक करना, यहाँ पर क्वेश्चन डालना, नीचे आंसर डालना, क्वेश्चन डालना, आंसर करना, ऐड न्यू ऐड न्यू करते जाना, जितने भी क्वेश्चन आंसर है वो यहाँ पर डाल देना। तो हमारे पास क्या है कि पूरा लिखा हुआ है यहाँ पर ये कंटेंट। तो इसमें हमने चार एफ ए क्यूज़ लिए, तो चारों एफ ए क्यूज़ को मैं जल्दी से पेस्ट करता हूँ। जैसे ये हमारा यहाँ से कॉपी हो गया, यहीं पर जाकर मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। दोबारा से यहाँ पर जाऊँगा, जो हमारा आंसर है उसको कॉपी करके यहाँ पर डाल देंगे। पहला क्वेश्चन हमारा हो चुका है। ऐड न्यू के सेक्शन पर क्लिक करेंगे, दोबारा से चारों में ऐड कर लूँगा। जैसे ही आप अपने सारे क्वेश्चन आंसर ऐड करोगे, नीचे आपको सेटिंग्स मिलेगी, जैसे फर्स्ट ओपन का सेक्शन है या फिर ऑल फोल्डेड का ऑप्शन, तो हम सबको बंद कर देंगे, कोई भी ओपन हमें नहीं चाहिए। फिक्स्ड रख सकते हो अगर आप चाहो तो, यहाँ पर नो फॉलो लिंक्स वगैरह ऐड कर सकते हो। ये काम करने के बाद क्या करो कि इसको पब्लिश कर दो। अब जैसे ही पब्लिश करोगे, यहाँ पर नीचे आपको एक शॉर्ट कोड का सेक्शन देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हो। तो इस शॉर्ट कोड को आप यहाँ से कॉपी करो एंड जहाँ पर भी आपको ये एफ ए क्यू ऐड करना है, प्लस के सेक्शन पर क्लिक करते हैं। यहाँ से हम क्या करेंगे कि जो शॉर्ट कोड का प्लगइन है उस शॉर्ट कोड के प्लगइन को ऐड करेंगे, शॉर्ट कोड डाल देंगे एंड that's it. ये करके जैसे अपडेट करोगे, आपके क्या होगा कि जो पेज है होम पेज, उस पर जो है एफ ए क्यूज़ भी आ जाएंगे हमारे टेबल ऑफ कंटेंट के साथ। नीचे आप सभी लोग देख सकते हो कि यहाँ पर हमारा एफ ए क्यूज़ आ चुके हैं। प्लस का सेक्शन पर क्लिक करेंगे, कोई भी यूजर यहाँ से एफ ए क्यू पढ़ सकता है एंड काफ़ी सही लग रहे हैं यार सारे एफ ए क्यूज़। बस एक चीज़ थोड़ी सी बेकार लग रही है, वो ये लग रही है कि सारे अगर बीच में होते तो ज़्यादा बेटर लगता, क्योंकि एक ही पेज का है तो इमेजेस साइड में आएगी, वो चीज़ें भी अच्छी नहीं लग रही है। तो यहाँ से क्या करोगे, अपने अकॉर्डिंग जो अच्छा लगे सारों को आपको सेंटर करना है, तो जितने भी यहाँ से है उन सबको यहाँ से सेलेक्ट ऑल करो एंड इनको सेंटर कर दो। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो कि सारा कंटेंट हमारा यहाँ पर सेंटर में हो चुका है। अब जो इसका लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर हमारा कंटेंट का सारा काम हो चुका है। अब यहीं पर आप सभी लोग को एक काम और करना है कि आपको इंटरनल लिंकिंग करनी है, आपको इसमें आउटबाउंड लिंकिंग करनी है। मैं ये काम नहीं कर रहा हूँ, आपको जो एसईओ के सारे काम है वो सारे काम करने हैं। सो आर्टिकल का फॉर्मेट को हम यहीं पर रखें। अब और ज़्यादा आप इसको इन्हेंस कर सकते हो, किसी को बैकग्राउंड कलर देख सकते हो वगैरह वगैरह। अब इनके एसईओ पर ध्यान देंगे तो आपको क्या करना है कि एसईओ के सेक्शन पर क्लिक करना है, एडिट स्निपेट्स के सेक्शन पर क्लिक करना है। जो आपने टाइटल रखा है सबसे पहले जो गूगल पर दिखेगा उस टाइटल को यहाँ पर पेस्ट करना है। सो यहाँ पर हमने जो मेन टाइटल रखा है इसका वो ये है कि बाइसेप का साइज कैसे बढ़ा है, वो क्या खाए एंड बाइसेप एक्सरसाइज, इसमें हमारे सारे कीवर्ड्स आ गए। सो टाइटल हमने दे दिया है, परमा लिंक तो कुछ देने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि हमारा होम पेज पर ही सारा कंटेंट है, तो उसका परमा लिंक हो गया तो वो एक अलग पेज हो जाएगा। तो इसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन देना है। तो डिस्क्रिप्शन आप जो है जो जितने भी आपके मेन कीवर्ड्स हैं उनको यूज़ करते हुए आपको बनाना है। मैं यहाँ पर स्टार्टिंग का ही यहाँ पर दे रहा हूँ क्योंकि मैंने डिस्क्रिप्शन बनाया नहीं है। तो डिस्क्रिप्शन में आपके जो मेन कीवर्ड है, जो रिलेटेड कीवर्ड है, उनका यूज़ करना है एंड यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन दे देना है। ये करने के बाद आप अपना फोकस कीवर्ड वगैरह डाल देना है। ये बेसिक सारा काम करके एसईओ का आप इसे अपडेट कर सकते हो। अब ये चीज़ें मैंने ऑलरेडी बता रखी है कि कैसे आप इसको बढ़ा सकते हो, उसका भी ट्यूटोरियल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। कैसे एसईओ फ्रेंडली आर्टिकल लिखना है सब कुछ बता रखा है, तो सेम चीज़ें रिपीट नहीं करेंगे। तो अब यहाँ पर इसको जैसे रिफ्रेश करेंगे हमारा ब्लॉग का नेम चेंज हो चुका है, पूरा कंटेंट यहाँ पर आ चुका है। अब दो चीज़ें हमें यहाँ पर और करनी है। क्या करनी है कि हमें यहाँ पर मेन्यू क्रिएट करना है एंड मेन्यू टॉप पर लगाना है एंड इनके कलर वगैरह भी चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। तो अब हमको क्या करना है कि डायरेक्टली यहाँ पर चले आओ, यहाँ से आप सभी लोग को जो है अपीयरेंस में मेन्यू का सेक्शन मिल जाएगा, मेन्यू में चले आओ। इसको मैं मेन मेन्यू नाम दे देता हूँ एंड मेन मेन्यू में हमारा होम हो गया, अबाउट हो गया, कॉन्टैक्ट हो गया, प्राइवेसी पॉलिसी हो गया। ये हमारा मेन मेन्यू हो गया जिसमें सारों पेज, चारों पेज आ गए। होम का नाम चेंज करना चाहते हो, कुछ कीवर्ड वगैरह डालना चाहो तो वो डाल सकते हो। क्रिएट मेन्यू के सेक्शन पर क्लिक करना। ये काम जैसे ही करोगे यहाँ पर आप सभी लोग को आ जाएगा कि डिस्प्ले, तो हम यहाँ से प्राइम मेन्यू मेन्यू के सेक्शन पर क्लिक करके सेव कर देते हैं। तो अब क्या होगा कि जो हमारा मेन मेन्यू है वो यहाँ पर आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो home, about, contact, privacy policy. अब यही सेम मेन्यू को अगर आपको जो है यहाँ पर नीचे ऐड करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से डायरेक्टली चले आना है अपीयरेंस में, विजिट्स का सेक्शन में। विजिट्स में आप सभी लोग को यहाँ पर नेविगेशन बार का सेक्शन मिलेगा, तो उसमें आप सभी लोग को ऐड करना है। तो टॉप, तो यहाँ पर फुटर बार का सेक्शन मिलेगा, फुटर बार में प्लस करो, यहाँ पर डाल दो डायरेक्टली मेन्यू। मेन्यू में आपको यहाँ पर नेविगेशन मेन्यू मिलेगा, इसको क्लिक करो, सेलेक्ट मेन्यू करो, मेन मेन्यू सेलेक्ट कर दो, अपडेट कर दो। तो ये काम करते ही अब क्या होगा, जैसे रिफ्रेश करेंगे यहाँ पर हमारा जो मेन मेन्यू आप सभी लोग देख सकते हो आ चुका है। इनके भी कलर्स आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हो कि पूरा हमारा ब्लॉग कंप्लीटली रेडी हो चुका है। एंड इसी ब्लॉग पर मैं आपको AdSense का अप्रूवल लेकर भी बताऊंगा। अब मेरे कैमरे की बैटरी ऑफ हो गई थी, मतलब ख़त्म हो गई थी, इसलिए मैं डायरेक्टली रिकॉर्ड कर रहा हूँ, क्योंकि यार वीडियो में बहुत ज़्यादा एफर्ट लग रहा है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। अब यहाँ पर देखो, इसको अगर आप कस्टमाइजेशन करना चाहते हो ब्लॉग को, जैसे कलर वगैरह हेडर के, तो आपको सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। उस चीज़ को मैं नहीं बता रहा हूँ, कलर करेक्शन आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। अब हम मेन यहाँ पर सर्च इंजन का काम करेंगे जिससे इंडेक्स होगा, एंड जब तक ये इंडेक्स नहीं होगा तब तक आप सभी लोग को इसको AdSense में अप्लाई नहीं करना है। तो हमें क्या करना है, अब बहुत सारे लोग, मैं क्या बता रहा हूँ कि मेरे ब्लॉग को कंटेंट को कॉपी करने की कोशिश करेंगे, तो भाई कॉपी मत करना, क्योंकि जब तक आप इस ब्लॉग को पर आओगे, देखोगे इस ब्लॉग को विजिट करके, तब तक मैंने अपने इस ब्लॉग को इंडेक्स कर दिया होगा। एंड इंडेक्स होने के बाद फिर कॉपी करोगे तो आपको ही प्रॉब्लम होगी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड एक बार इस ब्लॉग पर भी विजिट करके देख लेना कि एग्जैक्टली कैसा दिखाई दे रहा है। तो अब आपको क्या करना है कि जो रैंक मैथ का प्लगइन है उसमें चले आ जाना है। रैंक मैथ के प्लगइन में आपको यहाँ पर जो है साइट मैप का सेक्शन मिलेगा, इसमें आप साइट मैप वगैरह इनेबल कर देना अगर इनेबल ना हो। इसी में आप सभी लोग को यहाँ पर जनरल सेटिंग में आओगे तो जनरल सेटिंग के अंदर हमें यहाँ पर जो है robot dot T X T file का सेक्शन देखने को मिलेगा। तो अब आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाना, यहाँ पर आप सभी लोग को मेरा 5 Post अप्रूवल वाला मास्टर कोर्स मिलेगा। अगर आप एक नॉर्मल ब्लॉग बनाते हो तो उस नॉर्मल ब्लॉग को सिर्फ 5 पोस्ट में कैसे अप्रूव कराना है उस पर भी मैंने लाइव अप्रूवल लेकर दिखाया था। इस वीडियो में जो ब्लॉग बनाया था उस पर लाइव भी अप्रूवल लेकर भी दिखाया था। तो इसी के डिस्क्रिप्शन में आप सभी लोग को यहाँ पर robot dot T X T file मिलेगी। इस फाइल को यहाँ से कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद दोबारा से यहाँ पर आकर आप इस फाइल को पेस्ट कर देना। इसके बाद सेव कर देना। Robot dot T X T file हमारी अपडेट हो चुकी है। नेक्स्ट काम क्या करना है कि आपको चले आना है गूगल सर्च कंसोल में, एंड जो अपने ब्लॉग का यूआरएल है उस ब्लॉग के यूआरएल को आपको सर्च कंसोल में ऐड करना है। तो सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। कंटिन्यू के सेक्शन पर क्लिक करना। यहाँ पर आप सभी लोग को कोड मिलेगा, तो उस कोड को कॉपी करके आपको पेस्ट करना पड़ेगा। तो हमने यूआरएल डाला, एच टी एम एल टैग के थ्रू हम वेरिफिकेशन करेंगे, कॉपी के सेक्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर चले आएंगे। डायरेक्टली हम क्या करेंगे कि थीम पर ही जाकर इसको जो है ऐड करेंगे। तो थीम फाइल एडिटर के सेक्शन पर क्लिक करना।
यहाँ पर आप सभी लोग को header dot P H P की फ़ाइल मिल जाएगी, तो उस फाइल में ही आपको ये सारा करना है। तो header dot P H P की फाइल पर आना, यहाँ पर आपको हेड मिलेगा, इसी हेड के नीचे एंटर करके पेस्ट कर देना एंड अपडेट कर देना। ये काम जैसे ही करोगे, हेड के नीचे आपका कोड आ चुका है। अब इसे हम जो है वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर ये सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। आगे आप देख सकते हो ओनरशिप वेरीफाइड हो चुकी है। गो टू प्रॉपर्टी के सेक्शन पर क्लिक करना। अब यहाँ पर एक से दो दिन लगेंगे, आपका ब्लॉग जो है कंप्लीटली इंडेक्स हो जाएगा। लेकिन उससे पहले साइट मैप के सेक्शन पर आना एंड जो साइट मैप यहाँ पर रैंक मैथ ने बनाया है उस साइट मैप को आपको यहाँ पर आकर पेस्ट कर देना है। बाय डिफॉल्ट जो साइट मैप का यूआरएल रहता है site map index dot X M L, तो इसको कॉपी करना। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आकर पेस्ट कर देना। तो जितने भी पेजेस वगैरह आपने बनाए हैं वो सारे यहाँ पर आ जाएंगे। तो अभी ये यहाँ पर जीरो डिस्कवर पेजेस बता रहा है, लेकिन कुछ टाइम में यहाँ पर ये डिस्कवर कर देगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा। अभी जीरो पेजेस ही बता रहे हैं, लेकिन चार पेजेस हमने क्रिएट कर दिए हैं तो वो सारे हो जाएंगे। अगर आपने पेजेस वगैरह को यहाँ से इनेबल नहीं करा है तो पेज को इनेबल जरूर कर देना, इससे जो पेज का साइट मैप है वो भी आ जाएगा। आप जैसे ही साइट मैप के सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो जो पेज का साइट चार यूआरएल है वो सारे इसने जो है डिस्कवर कर लिए। उसके बाद अगर आप मैन्युअली इंडेक्स करना चाहते हो अपने ब्लॉग को तो यूआरएल डालकर यहाँ पर इंडेक्स कर देना। तो आने वाले कुछ टाइम में या फिर कुछ घंटों में ही आपका ब्लॉग जो है इंडेक्स हो जाएगा गूगल में। तो यहाँ पर यूआरएल डालना, एंटर के सेक्शन पर क्लिक करना एंड इसके बाद यहाँ पर अब भी देख सकते हो कि साइट में आ चुका है, लेकिन कुछ भी चीज़ें नहीं है। तो रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग करके टेस्ट लाइव यूआरएल कर देना तो आपका ब्लॉग इंडेक्स हो जाएगा। तो ब्लॉग हमारा सक्सेसफुली बन चुका है, हमने डिजाइन कर लिया, हमने एसईओ कर लिया, हमने कंटेंट डाल दिया, इमेजेस वगैरह कंप्लीटली रेडी कर दिया। उस पर कलर करेक्शन वगैरह आप सभी लोग कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। एंड अब बढ़ते हैं हम हमारी मेन बात पर कि इस ब्लॉग पर AdSense का अप्रूवल कैसे मिलेगा। तो देखो डायरेक्टली अगर आप अप्लाई कर दोगे तो आपका ब्लॉग डेफिनेटली रिजेक्ट हो जाएगा। तो ट्रिक क्या है सिंगल पेज को अप्लाई अप्रूव कराने की। मैं अप्रूव करके भी आपको आने वाली कुछ वीडियोस में कैसे अप्लाई करना है, जब तक मैं अप्लाई ना करूं तब तक आप उस ब्लॉग को अप्लाई मत करना जो भी आपने बनाया है। जैसे मैं अप्लाई कर दूं तो आप भी अप्लाई कर देना मेरे साथ। तो ट्रिक ये है कि जब तक इस ब्लॉग पर ट्रैफिक नहीं आएगा तब तक आपको अप्रूवल नहीं मिलेगा। तो आप सोशल मीडिया मार्केटिंग करो, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, इन पर जाओ, अपने ब्लॉग को प्रमोट करो, ट्रैफिक लाओ। इससे क्या होगा कि आपके ब्लॉग को एक इनिशियल पुश मिलेगा तो फिर वो रैंक भी करेगा, धीरे धीरे इंडेक्स होगा, रैंक होगा। इस प्रोसेस में यहाँ पर 10 से 15 दिन, एक महीना, 2 महीना भी लग सकता है। तो जब आपके ब्लॉग पर ट्रैफिक आ जाए तब आप उसको जो है अप्लाई करना। अब हमने जो ब्लॉग बनाया है उस ब्लॉग को जाकर आप विजिट करके देख सकते हो किस तरीके से हम सारा काम है, उसका लुक कैसा लग रहा है। जैसे ही हमारा ये ब्लॉग कंप्लीटली यहाँ पर जो है इंडेक्स्ड हो जाएगा, हल्का फुल्का ट्रैफिक भी आएगा, तब हम इसे अप्लाई करेंगे एंड अप्रूव होगा गारंटेड। उसका लाइव प्रूफ भी मैं आप सभी लोग को बताऊंगा। तो सिंपल कहने का मतलब यही है कि कंप्लीटली इंडेक्स हो जाए, हल्का फुल्का ट्रैफिक आने लग जाए, फिर उसे अप्लाई करो। एक पेज का ब्लॉग आपका डेफिनेटली अप्रूव होगा एंड मैं भी इसको अप्रूव करके आप सभी लोग को बताऊंगा। तो यार यही था वीडियो, होप वीडियो आप सभी लोग को अच्छा लगा होगा। अगर कोई भी कंफ्यूजन है आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। इसी के साथ मैं मिलता हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड बाय।